हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका पंकज और आप देख रहे हैं Pankaj garage and bike channel को। तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं swift dezire। ये जो है वो है वी एक्स आई मॉडल, आप चारों साइड से देख सकते हैं, इस तरीके की है ये पूरी गाड़ी। और ये जो मॉडल है वो 2020 का मॉडल है। अभी मैं आपको इस ऑनरशिप से मिलवाता हूँ इसके, और आज हम करने वाले हैं ऑनरशिप रिव्यू। तो ऑनर से पूछेंगे कितना क्या किलोमीटर चली हुई गाड़ी है पूरी की पूरी, आप चारों साइड से देख सकते हैं। पहले गाड़ी का फुल हम वो कर देते हैं। देखो यार गाड़ी तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। देखो यार इंडिया की मोस्ट पॉपुलर कार में आती है ये, मतलब सेडान है ये, देखो सेडान है swift dezire, और ये सबसे ज़्यादा बेस्ट है। ये टूर एंड ट्रैवल में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली कार है, तो बेस्ट कार है, मैं तो ये बोलूँगा। आप इसके हेडलैम्प्स देख सकते हैं पूरे, नीचे नीचे वाला भी हेडलैम्प काफ़ी अच्छा दिया हुआ है, नीचे आप देख सकते हैं, ऊपर वाला भी ग्रिल देख सकते हैं। उसके बाद में आगे से देखो इसका, और ये लोगो दिया हुआ है अपना आगे सुजुकी का बीच में, और ये ब्लैक कलर का कॉम्बिनेशन यार, तो ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है ये ब्लैक कलर का, ये देखो आप देख सकते हैं। और ये लोगो दिया हुआ है मारुति सुजुकी का, इसके नीचे आपको ये मिल जाता है यहाँ पर लैंप एक, और ये लाइट मिल जाती है जिसमें ये आपका इंडिकेटर आ जाता है और ये आपके लैंप आ जाता है सिंगल, जो आपको नीचे और ऊपर एक ये ऊपर वाला भी है, देखो ये दिया छोटा सा, देखो ठीक है। उसके बाद में जो इसका टायर साइज़ आता है वो गाइज, इसका टायर साइज़ है, टायर का साइज़ कहाँ लिखा हुआ है इसका, हाँ ये लिखा हुआ है एक सौ पैंसठ तीस आर चौदह पिचासी टी इसका टायर साइज़ है, और इसमें अपोलो के टायर लगे हुए हैं गाइज, ठीक है। और ये जो अब इसका साइड ग्लास पे जो आप देख सकते हैं वहाँ पे आपको मिल जाती है एक ये इंडिकेटर, और ये ऑटोमेटिक है, बंद हो जाते हैं अंदर से, ठीक है। और ये गेट डोर कुछ इस तरीके से हैं, ये डोर्स गेट खोलने के लिए। और ये है अपना पेट्रोल टैंक, ठीक। और ये कुछ बैक लाइट इस तरीके से है गाइस। तो ये अपना हो गया पार्किंग के लिए इस साइड, ये पार्किंग और ये ब्रेक लाइट हो गई, और ये अपना हो गया इंडिकेटर के लिए। ये इसका बूट है जो अपन खोलेंगे अभी थोड़ी देर से देखते हैं। तो चलो गाइज अब इसके अंदर चलते हैं। इसका जो टायर है वो सारे के सारे अपोलो के लगे हुए हैं, काफ़ी अच्छी गाड़ी है। अब चलते हैं इस गाड़ी के अंदर, अंदर जाके देखते हैं इसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं। तो गाइज इस तरीके से है इसका ये गेट। गेट पे आपको मिल जाते हैं यहाँ पर नीचे आपको कुछ कंट्रोल्स जो कि हैं अपने कांच खोलने के लिए, ये वाले, ठीक है। ये अपना कांच खोलने के लिए, ये है लॉक और अनलॉक, और ये चाइल्ड लॉक है अपना। और ये हैं कुछ मिरर सेट करने के लिए, जो साइड मिरर रहते हैं अपने, ये वाले, ये वाले इससे सेट हो जाएंगे। और ये लॉक और ये ओपन करने के लिए यहाँ पर आपको मिल जाता है कुछ स्पेस जिसमें आप बोतल रख सकते हैं और कुछ सामान भी रख सकते हैं। चलो तो गाइज अब मैं हो चुका हूँ इसके अंदर एंटर। तो इस तरीके से है ये पूरी, देखो अंदर का इंटीरियर आप देखो यार, पूरा ब्लैक में। और ये देखो ये लकड़ी जैसे कलर में है शील्ड्स में। और इसका ग्लव बॉक्स आप देख सकते हैं यार गाइस, काफ़ी अमेजिंग है। ये देखो सामान रखने के लिए, मतलब गाड़ी के कागज़ वगैरह जो भी आपको रखने हो वो सारे के सारे। और इसमें चार स्पीकर आपको मिल जाते हैं गेट पे, ठीक है। चारों गेटों पे स्पीकर्स दिए हुए हैं आपके, वन और ये टू इस साइड दिया हुआ है नीचे, ठीक है। दो बैक में दिए हुए हैं पीछे वाले गेट पे, ये देखो वो एक बोरा और एक इस साइड दिया हुआ है। उसके बाद में ये है एसी के वेंट्स, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे लग रहे हैं मेरे को, ठीक है। अब इसको हम स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने के बाद देखते हैं कि इसका मीटर किस तरीके से है। तो गाइस देखो यार मीटर पे लाइट वगैरह आ चुकी है, आप देख सकते हैं इस तरीके का है इस पे ये मीटर, ठीक है। और ये अपना है आरपीएम जो कि 1000 तक जाता है, ठीक है। और ये अपनी स्पीड जो कि 220 तक जाती है नॉर्मली। इसके बाद में आप देख सकते हैं इसमें कुछ मैं आपको दिखाता हूँ, ये फ्यूल का बता रहा है, किलोमीटर बताएगा आपको सारा, और ट्रिप ए और ट्रिप बी आप आराम से इसमें सेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। और तो कुछ नहीं दिखा रहा गाइस, क्योंकि ये मोस्ट इंपोर्टेंट। और ये आपका एवरेज भी बता देता है कितना, बीस पॉइंट पाँच के एम पी एल का एवरेज दे रही है गाइस अभी ये गाड़ी। और बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपका दिया है ये एसी जो कि आपको हाथ से करना पड़ेगा चालू, ऑन और ऑफ। ये हो गया फैन ऑन, ठीक है। और ये आपको कुछ कंट्रोल दिए हुए हैं, जैसे कि ये करोगे तो सामने से हवा आएगी आपकी, और ये पैर और नीचे दोनों साइड से आएगी, ये फ्रंट से नीचे आएगी केवल, और ये कांच पे विंडशील्ड पे जाएगी ऊपर, ताकि क्या है ठंड के मौसम में विंडशील्ड साफ हो सके। और ये है इसका म्यूजिक सिस्टम गाइज, आप देख सकते हैं नॉर्मली इसमें आप लोगों को क्या-क्या दिया हुआ है। ये मैनुअल है, इसमें टच स्क्रीन नहीं है, ये हाथ से करना पड़ेगा। ब्लूटूथ है, सीडी है, एफएम है, ठीक है, मीडिया है। मीडिया दबाओगे तो आपको ब्लूटूथ कंट्रोल आ जाएगा पूरा का पूरा, ठीक है। ये वॉल्यूम का बटन दिया हुआ है आपका, और ये दिया हुआ है आपका कनेक्ट करने के लिए, बेस वगैरह सेट करने के लिए। ये देखो इसमें आप देखोगे तो रॉक आ जाएगा, बेस आ जाएगा सेट करने के लिए, बाकी बैलेंसिंग आ जाएगी और सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी आपको। ये है अपना दिया हुआ है एसी का, ये है ठंडा एसी करने के लिए, ये है गर्म एसी करने के लिए। जब हम गाड़ी ड्राइव करेंगे तो इसको इस साइड घुमा देंगे पूरा तो ये गर्म पे आ जाएगा, और इस साइड घुमा देंगे तो ये ठंडा पे आ जाएगा, ठीक है। इसके नीचे जाते हैं तो नीचे देखते हैं गाइज, इसमें है ना आपको 12 वोल्ट का चार्जर मिल जाएगा, जिससे आप मोबाइल आराम से चार्ज कर सकते हैं, ठीक है। 12 वोल्ट का चार्जर है सामने। और इसके बाद में यहाँ पे आपको यूएसबी मिल जाएगी और एक पोर्ट मिल जाएगा लगाने के लिए, ऑक्स के लिए, ठीक है। ये आपको कुछ कागज़ वगैरह रखने के लिए जगह मिल जाएगी। ये आपको यहाँ पे दो का फोल्डर रख सकते हो आप आराम से, ठीक है। उसके बाद में इसके हैं ये गियर सिस्टम्स, जिसमें 5 गियर आगे के लिए हैं और एक बैक के लिए गियर दिया हुआ है, और पीछे कुछ इस तरीके से है ये गाड़ी, ठीक है। अभी मैं इसको अपने हिसाब से सेट कर लेता हूँ, उसके बाद में देखता हूँ कि ये गाड़ी कितना क्या होती है। ये मैंने सेट कर लिया गाड़ी को अपने हिसाब से, और अब बैक जाके देखेंगे क्या जगह है। बाकी मैं कुछ बात बता दूं आपको, इसके हैंडल्स पे है ना काफ़ी चीज़ें दी हुई हैं यार। ये ब्लैक कलर तो बहुत ही ज़्यादा औसम लग रहा है मेरे को हैंडल इसका, ठीक है। हैंडल एडजस्टेबल है, आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। देखो ये नीचे और ये ऊपर। एक सेकंड गाइस, मैं थोड़ा सीट पीछे कर लूँ। ये मैंने सीट पीछे कर ली और ये हैंडल आपका ऊपर सेट हो जाएगा और नीचे सेट हो जाएगा, ठीक है। ये हम उसको ऊपर ही सेट कर लेते हैं हैंडल को अभी फिलहाल में, ठीक है।
अब हैंडल पे आपको ये कुछ कंट्रोल्स मिल जाएंगे जो कि म्यूजिक सिस्टम्स के लिए हैं। ये है वॉल्यूम का, ठीक है, और इसके बाद में ये है म्यूट का सिस्टम, आप म्यूट कर सकते हो यहाँ से, यहाँ से आप गाने वगैरह चेंज कर सकते हैं अपनी, और जो भी चेंज करना हो। ये है कुछ नीचे कंट्रोल्स, ये ब्लूटूथ का दिया हुआ है, ये फोन उठाने का दिया हुआ है, फोन काटने का ये सिस्टम दिया हुआ है। इसके बगल में इस साइड दिया हुआ है आपका गाइस, इस, इस साइड दिया हुआ है आपको ये क्या नाम है, वाइपर, वाइपर का सिस्टम पूरा इस साइड दिया हुआ है, और इस साइड दिया हुआ है आपका लाइट का सिस्टम, हेडलाइट का जो आगे से चालू हो जाएगी, इसको दबाएंगे तो ऐसे करके ऑन हो जाएगी हेडलाइट, आगे ऑन हो चुकी है, हम इसको बंद कर देते हैं। अब चलते हैं इसकी बैक सीट पर। बाकी देखो आप यार गाड़ी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। ये कुछ इसकी लाइटें दी हुई हैं, ये देखो लाइट ऑन ऑफ हो जाएगी इस साइड से, ये ठीक है पूरा सिस्टम, ये ऑफ हो गया लाइटें, और कुछ नहीं है इधर। इधर ये कांच आप एडजस्टेबल है, ये आपका बैक का कांच, ये देखो ये एडजस्ट हो जाएगा यहाँ से। और ये कुछ पेपर रखने के लिए सीट्स दी हुई है, यहाँ पे पेपर फंसा सकते हैं आप लोग। और इस साइड वाले पे कांच दिया होगा आपको, ये कांच दिया हुआ है इस साइड, ठीक है। इस गाड़ी में दो एयरबैग हैं, एक इस साइड एयरबैग वो लिखा हुआ है सामने आप देख सकते हैं, और एक इस साइड एयरबैग आएगा, ये लिखा हुआ है एयरबैग, इसमें दो एयरबैग आते हैं। अब चलते हैं गाइस हम पीछे वाली सीट पर, पीछे वाली सीट पर जाके देखते हैं, हम इसको अपने हिसाब से ड्राइव के लिए एडजस्ट कर लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा स्पेस है इस गाड़ी में। अब हम चलते हैं इसके बैक डोर पे। तो गाइस अब हम इसका बैक डोर ओपन कर लिया है हमने। अब इसके बैक डोर पे हम आ चुके हैं। इसके बैक डोर पे भी ज़्यादा कुछ नहीं है, आप देख सकते हैं। इसके बैक डोर पे केवल दो चीज़ें दी हुई हैं। ये आपको खोलने का दिया हुआ है अंदर से, और ये कंट्रोल दिया हुआ है कांच खोलने के लिए, ये शील्ड खोलने के लिए, और नीचे आपको एक बोतल रखने के लिए दिया हुआ है। इसको यहाँ से कर लेंगे हम क्लोज। और देखो गाइज मैं आराम से इसमें आराम से बैठ सकता हूँ। मेरी हाइट है सिक्स, छः फुट का हूँ मैं, और ये इसमें आराम से बैठ सकता हूँ। और पीछे के लिए भी ये लाइट दी हुई है, आप देख सकते हैं, पीछे लोगों के लिए लाइट भी दी हुई है। और इसके बाद में नीचे इसमें पीछे भी एक विंडशील्ड एसी दिया हुआ है सिंगल, ठीक है, ये है इसका एसी। और इसी के ऊपर आपको दिया हुआ है हमारा प्यारा सा, तो गाइस ये हमारा प्यारा सा 12 वोल्ट का चार्जर जो कि पीछे दिया हुआ है आपका, और आप आराम से मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। इस वाले गेट पे भी सेम वो फीलिंग्स है। और ये कुछ यार इसमें है ना आर्म रेस्ट भी दिया हुआ है, आप पीछे आराम से आर्म रेस्ट भी रख सकते हैं इसमें, ठीक है। ये आर्म रेस्ट के लिए दिया हुआ है। यहाँ पे आप कुछ कप होल्डर भी रख सकते हैं अगर आप चार लोग ड्राइव कर रहे हो गाड़ी में। यार काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन गाड़ी है, एक यहाँ एक यहाँ, ये जस्ट और दो आगे, एक ड्राइवर हो जाएगा आपका। बाकी ये सब चीज़ें हैं, ये आर्म रेस्ट के लिए दिया हुआ है। अगर आप पांच लोग भी हो ना तो इसको है ना क्लोज कर दो यार आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से जा सकते हैं। ये देखो क्लोज हो जाएगा, ये पूरा क्लोज हो गया। और इसमें क्या सिस्टम है अंदर तो कुछ नहीं है, देखो नॉर्मली है, आर्म रेस्ट भी है इसमें, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन लग रहा है मेरे को। अब चलते हैं हम इसके बूट स्पेस को चेक करने के लिए। तो गाइज हम आ चुके हैं पीछे बूट स्पेस में, और इसका बूट स्पेस ओपन करते हैं। यार ये देखो काफ़ी बड़ा बूट स्पेस दिया हुआ है। ये जो बूट स्पेस है वो 378 लीटर का दिया हुआ है, यानी 378 लीटर, ठीक है। तो यार ये देखो इसका ये बूट स्पेस है इस तरीके से पूरा, ठीक है। अब हम इसको दिखाते हैं इसका फ्यूल टैंक का आपको। चलो गाइस तो इसका फ्यूल टैंक देखते हैं।
और पीछे है ना इसके ये कुछ सेंसर्स दिए हुए हैं, जैसे आप बैक गियर डालोगे तो ये सेंसर ऑन हो जाएंगे, ठीक है। तो गाइज अभी हम इसका है ना पेट्रोल वाला वो है ना ओपन कर लेते हैं और देखते हैं उसके बाद में पेट्रोल का। ये हमने यहाँ कर लिया ओपन। ये देखो गाइज, ये नीचे पेट्रोल और ना डिग्गी खोलने के लिए दोनों चीज़ दी हुई है। ये अपना बोनेट खोलने के लिए दिया हुआ है, तो हम यहाँ से अपना बोनेट भी ओपन कर लेते हैं। बोनेट भी ओपन हो गया गाइज। ये आ गया हमारा फ्यूल, ठीक है। यहाँ से अब हम इस गाड़ी में फ्यूल भरवाएंगे, ठीक है। ये चीज़ है आपकी फ्यूल की। तो गाइज़ अब हम जाते हैं इसके इंजन पे। तो गाइज़ ये इसका फोर सिलेंडर इंजन जो कि है ग्यारह सौ संतानवे सीसी का पूरा का पूरा इंजन इसका, और फोर सिलेंडर है। ये सामने आपको दिख रहे होंगे चार सिलेंडर। ये बैटरी है आपकी। तो ये है कुछ इस तरीके से swift dezire। अब मैं इसके बारे में कुछ और ज़्यादा जानकारी देता हूँ मैं आपको। ये जो नई जो पड़ती है गाड़ी, ऑन रोड प्राइस इसकी पड़ेगी आपको, नहीं नहीं ऑन रोड प्राइस नहीं पड़ेगी, छः लाख तिहत्तर हज़ार रुपये पड़ेगी आपको। और ये 21 का माइलेज देगी आपको। इंजन इसका है ग्यारह सौ संतानवे सी सी, ये पेट्रोल वेरिएंट है, मैनुअल में आती है, फाइव सीटर गाड़ी है। इसके बाद में आपको जो इसका मैक्स पावर मिलेगी बी एच पी की आर पी एम पे, वो मिलेगी एटी टू बी एच पी और छः हज़ार आर पी एम जाएगा। इसका मैक टॉर जो मिलेगा आपको, मैक्स टॉर, वो जनरेट होगा आपको एक सौ तेरह एन एम और जो कि बयालीस सौ आर पी एम पे जाएगा। माइलेज इसका इक्कीस पॉइंट एक, मतलब इक्कीस किलोमीटर का मिल जाएगा आपको। मैनुअल गियर है इसके, बी एस और ये बी एस सिक्स गाड़ी है। और इसका जो वेट मिलेगा वो आपको मिलेगा आठ सौ पैंसठ के जी का, ठीक है। अब हम इसकी लेंथ की बात करते हैं तो उनतालीस सौ पंचानवे एम एम इसकी है। और विथ की बात करेंगे तो ये सत्रह सौ पैंतीस एम एम की आएगी। और इसकी हाइट की बात करेंगे तो पंद्रह सौ पंद्रह आपकी इसकी हाइट मिल जाएगी एम एम में, मिलीमीटर में। और व्हील बेस की बात करेंगे तो चौबीस सौ पचास एम एम मिल जाएगा आपको। ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा इसको आपका, इसमें वो मिल जाएगा आपको एक सौ तिरसठ का, एक सौ तिरसठ एम एम का। ये सारी चीज़ें थी कुछ इस गाड़ी के बारे में। तो गाइज़ मुझे कमेंट करके बताना आपको ये गाड़ी कैसी लगी, जैसी भी हो कमेंट करना मेरे को। Like share subscribe my channel. Thanks for watching guys, bye bye.